Everyone, welcome to Achievers Academy. और आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे Plasma membrane की। Plasma membrane जिसको हम CELL MEMBRANE भी कहते हैं, तो इसकी करेक्टरिस्टिक्स और इसके फंक्शंस पढ़ने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Plasma membrane की। और Plasma membrane का दूसरा नाम जो होता है वो क्या होता है आपका? CELL MEMBRANE. इसको हम CELL MEMBRANE भी कहते हैं। तो CELL MEMBRANE या Plasma membrane, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था कि ये आउटर मोस्ट कवरिंग होती है सेल की। सेल की जो सबसे बाहर वाली लेयर होगी that is called Plasma membrane, right. और इसके अंदर एक सेंटर में Nucleus होता है, बीच में इसके Cytoplasm होता है। तो ये जो सबसे आउटर मोस्ट कवरिंग है यही क्या है? CELL MEMBRANE है, राइट। अब क्या है, ये आउटर कवरिंग है सेल की, ठीक हो गया। Separates the content of the cell from outer environment. देखो ये अंदर इसके जो कंटेंट है इसके अंदर Cytoplasm है, ये तो इसका हो गया Nucleus सपोज, ठीक है, ये हो गया आपका Cytoplasm. और अंदर इसके बहुत सारे ऑर्गेनील्स होते हैं, सेल ऑर्गेनील्स। तो बहुत सारा अंदर सब्सटेंसेस हैं, ऑर्गेनील्स हैं, फ्लूइड है। तो उन सब चीज़ों को यदि CELL MEMBRANE ना हो तो क्या होगा, वो सब चीज़ें सेल के बाहर आ, आ जाएंगी, मीन्स कोई बाउंड्री नहीं है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो CELL MEMBRANE का ही काम है कि उस सारे कंटेंट को होल्ड करके रखना, उसको प्रॉपरली प्रोटेक्ट करना। कहाँ से प्रोटेक्ट करना? From the extra cellular environment. Extra cellular क्या हुआ? जो सेल के बाहर का एनवायरनमेंट है, ठीक है ना। एक्स्ट्रा सेलुलर environment से ये अंदर के एनवायरनमेंट को, जो इंट्रा सेलुलर environment है उसको अलग करती है या उसके कंटेंट को अलग करती है। ये चीज़ समझ लो अच्छे से कि ये प्रोटेक्ट करती है अंदर के कंटेंट को और एक्स्ट्रा सेलुलर environment से उसको बचाती है, ठीक है। थिन होती है नेचर में। देखो थिन होती है, थिन क्यों होती है? क्योंकि अभी आप आगे पढ़ोगे डिफ्यूज़न, ऑस्मोसिस जो कि इसके थ्रू होते हैं, या सब्सटेंसेस का जो पैसेज है वो इसके थ्रू होता है। तो यदि ये थिन नहीं होगी तो फिर सब्सटेंसेस यहाँ से अंदर से बाहर और बाहर से अंदर कैसे जाएंगे, ठीक है। कोई भी चीज़ होगी यदि उसके आर पार चीज़ जानी है, सपोज कोई भी जो सब्सटेंसेस है, मटेरियल है, उनका मूवमेंट होना है अंदर बाहर, तो वो कब होता है? जब वो लेयर बहुत पतली हो, बहुत थिन हो। तो ये इतनी थिन होती है कि यदि आप 5000 सेल मेम्ब्रेन्स को एक साथ रखोगे तब ये बराबर हो जाएगा आपका वन पेपर थिकनेस। इतनी थिन होती है ये।
ठीक है, तो ये इसलिए थिन होती है क्योंकि इसके ही थ्रू पासेज होना है सामान का, कोई सॉरी मटेरियल्स का, सब्सटेंसेस का। फिर delicate भी होती है नेचर में, elastic होती है। elastic क्यों होती है? क्योंकि यदि हार्ड होगी तो अभी जो प्रेसेस है वो नहीं हो पाएगा और मूवमेंट नहीं हो पाएगा अच्छे से। और elastic इसलिए भी होती है कि शेप चेंज हो सकती है इसकी, थोड़ा बहुत शेप अपनी चेंज कर सकती है। क्यों? फ्लेक्सिबल भी होती है नेचर में, elastic होती है, फ्लेक्सिबल होती है। तो ये elastic या फ्लेक्सिबल क्यों है? क्योंकि इसका जो शेप है ये चेंज कर सकती है। मीन्स बहुत समय, जैसे सपोज रेड ब्लड सेल्स की बात करते हैं, हम ब्लड सेल्स की बात करें तो ब्लड सेल्स को बहुत ही नैरो पैसेजेस में भी पास करना होता है अपने को, तो यदि ये फ्लेक्सिबल या elastic नेचर में नहीं होगी तो वो मूवमेंट्स पॉसिबल नहीं हो पाएंगे। तो इसलिए जो सेल का CELL MEMBRANE है वो बहुत फ्लेक्सिबल होती है और elastic इन नेचर होती है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि ये भी याद रखना है तुमको, कई बार पूछा जाता है लिविंग या नॉन लिविंग, तो ये लिविंग है। अब आता है point selectively permeable. Selectively permeable क्या होता है? देखो पहले समझ लो परमिएबल क्या होता है, ठीक है ना। परमिएबल होगा मीन्स it allows, कोई भी मेम्ब्रेन यदि परमिएबल है तो अलाउ करेगी every substance to pass out. और इसको इस तरह से डायग्राम से समझ लो कि यदि एक परमिएबल मेम्ब्रेन है, ठीक है ना, परमिएबल है तो everything can move in and out, there is no restriction. Without any restriction the movement of substances. ये तो हो गया आपका परमिएबल, ठीक है। तो हम समझ गए कि परमिएबल का मतलब क्या हुआ, without any restriction the movement of substances. अब उसमें लग गया सेलेक्टिवली परमिएबल। सेलेक्टिवली परमिएबल का क्या हुआ, ये सपोज एक CELL MEMBRANE है, this is the cell membrane. तो क्या होगा, इसके थ्रू कुछ मटेरियल बाहर जा सकता है। सपोज ये इनर कंटेंट है सेल का और ये आउटर एनवायरनमेंट है सेल का, तो it will not allow, सारे सब्सटेंस सब्सटेंसेस को बाहर से अंदर या अंदर से बाहर अलाउ नहीं करेगा, केवल it selects the substances, it selects the substances to move in and out. तो दो प्रोसेसेस हैं जो तुम्हें याद रखनी है, एक होता है डिफ्यूज़न, एक होता है आपका ऑस्मोसिस।
ठीक है, ये दो प्रोसेसेस हैं जिनके थ्रू सब्सटेंसेस मूव करते हैं। ऑस्मोसिस होती है जब वाटर मॉलिक्यूल मूव करते हैं, ठीक है ना, वाटर मॉलिक्यूल्स मूव करेंगे from its higher concentration to its lower concentration, means जिधर पानी का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, हम कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं, इन सबको डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे कवर। ठीक है, तो from its higher concentration to lower concentration जब पानी मूव करेगा उसको हम बोलेंगे ऑस्मोसिस। और डिफ्यूज़न में क्या होगा, केवल जो गैसेस हैं या अदर सब्सटेंसेस हैं, वाटर को छोड़कर जो भी सब्सटेंसेस का मूवमेंट होगा इस सेमी permeable membrane के अक्रॉस, ये भी ध्यान रखना, जो डिफ्यूज़न और ऑस्मोसिस है वो सेमी permeable membrane के अक्रॉस ही होता है। तो जब आप इनकी डेफिनेशन लिखोगे तो ये भी मेंशन करना होता है। तो गैसेस या अदर सब्सटेंसेस जो हैं वो डिफ्यूज़न के थ्रू पास आउट होते हैं, इधर फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड, अंदर से बाहर या बाहर से अंदर। यहाँ पर भी गैसेस जो होंगी वो अपने हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में मूव करेंगी। जैसे फॉर एग्जांपल यदि हम कहें कि सेल के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है तो अंदर से बाहर कार्बन डाइऑक्साइड आएगी, बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन ज़्यादा है तो ऑक्सीजन जो है वो अंदर जाएगी। इस तरह से कर समझ सकते हो उसको कि यहाँ पर ऑक्सीजन है ज़्यादा तो ये अंदर मूव करेगी और अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है तो ये सेल से बाहर आएगी। तो इस तरह से ये प्रोसेस होती है। Same higher concentration to lower concentration water भी मूव करता है, बट वो प्रोसेस होती है आपकी ऑस्मोसिस जिसमें कि वाटर मूव करता है। तो सपोज कार्बन डाइऑक्साइड है वो गैस के सेल के अंदर है तो सेल से बाहर जाएगी और ऑक्सीजन बाहर से सेल के अंदर आएगी। तो इस तरह से क्या होता है कि एक जितने भी आपके यूज़फुल मटेरियल है सेल के अंदर वो सेल उसको बाहर नहीं जाने देगी, उसको अंदर प्रोटेक्ट करके रखेगी और जो वेस्ट है उसको बाहर फेंक देगी। ठीक है, अब ये कैसे बनी होती है, ये एक स्ट्रक्चर है। ये स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करने को नहीं आता है CELL MEMBRANE का, क्योंकि ये आपके सिलेबस में अभी नहीं है, लेकिन एक थोड़ा सा इसका देख लो किस तरह का स्ट्रक्चर होता है जिसमें कि लिपिड्स और मॉलिक्यूल्स होते हैं। लिपिड्स भी अलग अलग तरह के होते हैं जो कि तुम पढ़ोगे सीनियर क्लासेस में। अभी समझ लो कि ये CELL MEMBRANE लिपिड्स की और प्रोटीन्स की बनी होती है। ठीक है ना, लिपिड्स की वजह से ही फ्लेक्सिबल होती है नेचर में, राइट। तो ये याद रखना कि किस तरह के सब्सटेंसेस से बनी है, ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से बनी हुई होती है जो कि लिपिड्स और प्रोटीन्स हैं, और ये हर सेल में present in all the cell, चाहे वो कोई भी सेल्स हो, animal cell, bacterial cell, plant cell, fungi, किसी भी ऑर्गेनिज्म में cell membrane, even prokaryotes, cell membrane की प्रेजेंस हर सेल में होती है।
प्लांट सेल में Cell wall के अंदर होगी, वहाँ outer most covering cell wall होगी, लेकिन Cell wall के अंदर CELL MEMBRANE होगी। लेकिन एनिमल सेल में ये आउटर मोस्ट कवरिंग होती है। जिन सेल्स में Cell wall होगा वहाँ पर ये Cell wall के अंदर होगी। अब इसके फंक्शंस क्या हैं? It gives definite shape to the cell. ठीक है, क्योंकि आउटर मोस्ट कवरिंग है तो सेल ही है, CELL MEMBRANE ही है जो कि एक शेप देती है सेल को। ठीक है, जैसा आप देखते हो कि अलग-अलग टाइप से सेल का शेप होता है। अभी हमने पिछले डायग्राम्स में देखा था कि जैसे नर्व सेल है उसका अलग शेप होगा, रेड ब्लड सेल से अलग सेल या ब्लड सेल्स कह सकते हो आप सिंपली, उनका अलग शेप होगा। उसी तरह से यदि आप देखो तो जो आपके मस, स्मूथ मसल आपने देखा उसका अलग शेप होगा। अमीबा और पैरामीशियम वो भी तो सेल है। अमीबा का शेप बिल्कुल अलग होता है, अमीबा इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, समथिंग लाइक this. तो पैरामीशियम एक स्लीपर शेप में होता है, तो इनका भी शेप डिफरेंट होता है। तो ये शेप कौन दे रहा है? Cell membrane gives the definite shape to the cell. Second point of function is it protects the cell content. Cell के कंटेंट को, अंदर जो कंटेंट है सेल का उसको प्रोटेक्ट करती है। Third, permit only certain substances to move in and out. कुछ ही सब्सटेंसेस को अंदर और बाहर मूव करने देती है, हर सब्सटेंस को नहीं करने देती है, और इसीलिए सेलेक्टिवली permeable membrane कहलाती है। तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, why is cell membrane called selectively permeable membrane? Selectively permeable membrane इसलिए कहलाती है, cell membrane is called selectively permeable membrane because it permits only certain substances to move in and out. Her substance को अंदर और बाहर नहीं आने दे, जाने देती है। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये CELL MEMBRANE का टॉपिक कवर हो गया है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे ऑस्मोसिस और diffusion. So thanks for watching the video. और देखो ये आपको लगातार मैं पूरा पूरा चैप्टर NCERT का कवर कर रही हूँ, प्लस सारे क्वेश्चंस आपको दे रही हूँ। तो आपके पास लगभग शायद अक्टूबर तक काफ़ी पूरा का पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा मेरे साथ। और उसके बाद आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और जितना भी आपका और स्टफ होता है लाइक असर्शन और रीजनिंग क्वेश्चंस, एमसीक्यूज़, ये सारे मैं बहुत सारे आपको इवन पेपर सॉल्व करने का भी मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगी। तो ये सारे मटेरियल आपको मिलेगा। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को यदि नहीं किया है तो, क्योंकि आप खुद महसूस करोगे कि हाँ, ये आपके लिए एक ऐसा स्टडी मटेरियल होगा जो आपका हर समय रीचेबल है। सारी प्लेलिस्ट रहेंगी, आपको सिर्फ खोल के देखना है, प्लेलिस्ट ऑन करनी है और आपको एक एक करके सारे लेक्चर्स प्लस सारे क्वेश्चंस, और आपको यदि पर्टिकुलर एक देखना है आप उस पर्टिकुलर पे क्लिक कर लोगे, तो कुल मिला के आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो उम्मीद करती हूँ जिन्होंने नहीं किया है सब्सक्राइब वो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे चैनल को। Thank you once again, God bless you all.